हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूँ Marksans Pharma लिमिटेड के आज जो क्वार्टरली रिजल्ट आए उनके बारे में। सबसे पहले इसकी प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। प्राइस परफॉर्मेंस छः महीने में रहा 58% की ग्रोथ। शेयर प्राइस पर पिछले एक साल के दौरान तकरीबन 150% की रिटर्न्स इसने दिए। ये जो भी रिजल्ट एनालिसिस कर रहा हूँ ये केवल और केवल एजुकेशनल पर्पसेस के लिए, कोई बाय या सेल रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन शेयर प्राइस के बारे में चर्चा हम वीडियो के दौरान कर सकते हैं। तो जो भी आप फैसला लें अपने विवेक के हिसाब से लें। मैं केवल रिजल्ट एनालिसिस और प्राइस के एक्शंस किस तरीके से मूव कर सकते हैं, मैं वो चर्चा आपके साथ जरूर से जरूर करना चाहूँगा। तो मार्क्सन फार्मा ने देखिएगा अभी 148.75% की एक साल के अंदर रिटर्न्स दी है आज के भाव के हिसाब से। आज एक सौ चौबीस रुपये का भाव जो है शेयर प्राइस ने देखा। और सबसे खास बात यह है कि अब अपने 52 वीक हाई 128.75 के आसपास जाके पहुंच गया। और ये जो मूव आज आया तकरीबन 10-12 रुपए का, वो सब आज रिजल्ट आने के बाद ही देखने के लिए मिला। अगर हम बात करें Marksans Pharma लिमिटेड के आज के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में, तो सबसे पहले बात करते हैं ईयर ऑन ईयर, क्योंकि ये जो बिजनेस है ये सीजनल बिजनेस होता है, तो हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर नहीं बल्कि ईयर ऑन ईयर ही जो है इसको प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेंगे कि आगे जो है किस तरीके से परफॉर्मेंस रह सकती है। तो यहाँ पर जो परफॉर्मेंस रही है पिछले साल के मुकाबले में, यहाँ पर तो जो ग्रोथ आई है सेल के अंदर स्पेशली वो अबव 15% है, 15% से भी ज़्यादा है। तो ये जो ग्रोथ है 15% से भी ज़्यादा है, इसका रीज़न क्या है? पहले सबसे पहले वो टॉप लाइन की बात करते हैं और जो मैनेजमेंट की कमेंट्री आप देखेंगे तो 452 करोड़ से बढ़कर 531 करोड़ हो गई, जो 15% से भी ज़्यादा है। अब रीज़न क्या है इसका? रीज़न ये है कि जो यूएस वाला बिजनेस है उसने अच्छा किया, यूरोप में बहुत अच्छी सेल इनकी रही है, यानी कि यूके वाला बिजनेस। इसके अलावा जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में ये जो ग्रोथ के लिए नई ऊंचाइयाँ ढूंढ रहे थे, क्योंकि एक नया एरिया था, और वहाँ पे बहुत अच्छा इन्होंने बिजनेस किया। और rest of the world generally जो मिडिल ईस्ट वाला पोर्शन है वहाँ पे कुछ खास रहा नहीं। तो जो तीनों सेगमेंट थे ज्योग्राफिकली, चाहे वो यूके की बात करें, चाहे यूएस की बात करें, चाहे ऑस्ट्रेलिया की बात करें, और ऑस्ट्रेलिया को हम न्यूजीलैंड के साथ ही देखेंगे तो वहाँ पे तीनों जगह परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही। अब जो बेनिफिट आए वो कहाँ से आए? देखिए, रॉ मटेरियल की कॉस्ट सिग्निफिकेंटली रिड्यूस हुई है, तो जो सेल्स रेवेन्यू है वो 452 करोड़ से बढ़कर 531 करोड़ हो गया, यानी कि सीधा सीधा 80 करोड़ से ऊपर का आपको ग्रोथ जो है देखने के लिए मिली, 80 करोड़ से ऊपर। अब अगर हम यहाँ पर बात करें जो खर्चे हुए रॉ मटेरियल में, तो रॉ मटेरियल का जो खर्चा बढ़ा वो बढ़ा मात्र 34 करोड़, तो 34 करोड़ रुपए का खर्चा यहाँ पे चला गया। उसके बाद स्टॉक इन्वेंट्री की थोड़ी सी एडजस्टमेंट हुई है, तो वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 54 जो है उस 54 करोड़ से बढ़कर जो है कहाँ पर आ गया 85 करोड़ पर। तो यहाँ पर भी तकरीबन तकरीबन आप 54 से 85 पे जाएंगे तो ये 30 करोड़ के आसपास यहाँ चला गया। अब बात करें बाकी जो खर्चे थे वो किस तरीके के रहे, तो 140 से 174 हो गया, 54 से 85 हो गया। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो एम्प्लॉय के जो बेनिफिट एक्सपेंसेस हैं वो 59 करोड़ से बढ़कर 71 करोड़ हो गए, तो यहाँ पर भी जो है इजाफा हुआ। फाइनेंस कॉस्ट जो है वो मोर और लेस ज़्यादा काम की है नहीं, और जो डेप्रिसिएशन है वो 14 करोड़ से बढ़कर 17.5 करोड़ हो गया, 3.5 करोड़ के आसपास का इजाफा हो गया। इन सब के बावजूद अगर हम अदर एक्सपेंसेस की बात करें 89 से बढ़कर 93 हो गया, 4 करोड़। तो इन सब के बावजूद भी जो रेवेन्यू ग्रोथ थी वो कहीं ज़्यादा थी, जिसकी वजह से आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स 77 करोड़ से बढ़कर 113 करोड़ होते हुए नज़र आया। और इसके अलावा यहाँ पर पिछले बार इन्वेंट्री की जो एडजस्टमेंट थी वो 28 करोड़ थी और 28 करोड़ खर्चे के रूप में थी, जबकि यहाँ पर 7 करोड़ इनकम के रूप में है। तो ये जो 28 और 7 35, तो 35 करोड़ का इजाफा ये वाला इन्वेंट्री के एडजस्टमेंट में है। तो 80 प्लस 35 115 करोड़ के आसपास का जो है आपका प्लस वाला आइटम से, बाकी सब माइनस है। उसके बावजूद जो प्रॉफिट्स है वो काफ़ी बेहतरीन जो है दिखाया है इन्होंने। और इसके बाद अगर हम बात करें ईपीएस में, तो या पहले प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो प्रॉफिट ग्रोथ लगभग हुई है अड़तीस परसेंट, थर्टी एट परसेंट, और एक रुपये बावन पैसे से बढ़कर ईपीएस हो गई एक रुपये चौरासी पैसे, वो बीस परसेंट है। अब आप कहेंगे सर चालीस परसेंट प्रॉफिट बढ़ा, अड़तीस परसेंट प्रॉफिट बढ़ा, थर्टी एट परसेंट प्रॉफिट बढ़ने के बाद ईपीएस फिर भी बीस परसेंट बढ़ी, ऐसा क्यों? देखिए ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि आपको पता है कि तकरीबन ग्यारह परसेंट के आसपास की जो इक्विटी है वो बढ़ी थी प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट में, तो जो नंबर ऑफ शेयर्स हैं वो बढ़ गए हैं, और वो नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ने की वजह से जो ईपीएस है वो उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ा जितना कि प्रॉफिट है। लेकिन फिर भी हम ये मानते हैं कि एक रुपये चौरासी पैसे के आसपास की ईपीएस आने वाले समय के अंदर हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फॉरवर्ड बेसिस पर जो है ये कंपनी दो रुपये के आसपास की ईपीएस अगर हम इसको पकड़ के चलें तो अब ये साढ़े सात रुपये से लेके साढ़े आठ रुपये के बीच में ईपीएस अगले साल रिपोर्ट कर सकती है। तो साढ़े सात रुपये से साढ़े आठ रुपये, पंद्रह के आसपास की पी रेशियो भी आप जस्टिफाई करेंगे तो एक सौ बीस रुपये के भाव पर ये शेयर अभी भी मात्र पंद्रह के आसपास की पी पर ही ट्रेड कर रहा है। तो कोई बहुत महंगी वैल्यूएशंस नहीं है अभी भी शेयर्स की, और रिजल्ट के अंदर एक अच्छी प्राइस परफॉर्मेंस देखने के लिए मिली।
Cash flow from operating activities में भी देखें तो पिछली बार ये 75 करोड़ का कैश फ्लो जनरेट किया था ऑपरेटिंग एक्टिविटी से छः महीने में, इस बार इन्होंने 90 करोड़ का जनरेट किया। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट जो है यहाँ पर जो पैसा डाला है वो देखिएगा, उससे आप समझेंगे 119 करोड़ रुपए तो डाल दिए हैं नई प्लांट एंड इक्विपमेंट्स के लिए, जो प्रॉपर्टी प्लांट मशीनरी जो टेवा वाला प्लांट है उसमें डाल दिए हैं तकरीबन 120 करोड़। उसके अलावा जो सब्सिडरी में जो पेमेंट थी वो तो अब कोई पेमेंट है नहीं इस बार। और इसके अलावा जो 30 करोड़ जो है वो इन्होंने वसूले हैं अपनी इन्वेस्टमेंट को बेच के, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट सेल करी है। और उसके अलावा 15 करोड़ का आया है इनके पास ब्याज, तो ये पैसा इन्होंने जो है इनफ्लो किया। तो कुछ इन्वेस्टमेंट, क्योंकि जब आप प्लांट वगैरह में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो जो आपकी इन्वेस्टमेंट की हुई म्यूचुअल फंड्स हैं, डेट फंड्स हैं, उनको बेच के पैसा तो लेना है और फिर ये ब्याज आया। लेकिन फिर भी वो पूरा पैसा नहीं लिया क्योंकि बाकी पैसा बिजनेस से कमा लिया। तो 90 करोड़ तो यहाँ कमा ही रहे थे, 120 करोड़ के आसपास खर्चा किया है, 30 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट बेच दी, 15 करोड़ रुपए का ब्याज आ गया। ठीक है, अब 90 करोड़ के प्रॉफिट में भी अगर छः महीने में देखें 90 करोड़ के कैश फ्लो में, क्योंकि फाइनेंसिंग के खर्चे हमने लिए नहीं है, वहाँ पे डिविडेंड की पेमेंट भी और कुछ जो पेमेंट्स हैं वो भी थी, पर कुल मिला के कैश फ्लो भी काफ़ी मजबूत है और मैनेजमेंट काफ़ी कॉन्फिडेंट है। 17% की ईयर ऑन ईयर जो ग्रोथ है कंसोलिडेटेड बेसिस पर जो, और इसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर मैनेजमेंट कह रही है कि हमारे पास जो है एक स्ट्रॉन्ग बेस था यहाँ पे और वो हम अपना फोकस वहीं रखने वाले हैं ओवर द काउंटर ड्रग्स के ऊपर। हमारा मेन फोर एरिया वही है, हम प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स की तरफ ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे, हमारा ओवर द काउंटर ड्रग्स पर ही हम जो है करेंगे। यानी कि जो ड्रग्स केमिस्ट की बजाय डिपार्टमेंटल स्टोर्स में सेल होती हैं, इंडिया में तो ये कल्चर नहीं है लेकिन यूरोप के अंदर ये कल्चर है। तो जो ओवर द काउंटर ड्रग्स हैं, क्योंकि जनरली जेनरिक ड्रग्स हैं या जो ड्रग्स पेटेंटेड ड्रग्स रहती हैं उनका जब पेटेंट्स खत्म होता है उनको ये प्रोड्यूस करते हैं। कुछ दवाइयाँ इनकी अपनी भी कोई, क्योंकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट में तो ये पेटेंट ड्रग्स भी, लेकिन वो बहुत ही माइनर पोर्शन है। अगर हम यहाँ बात करें कि रेवेन्यू 17% बढ़ा, इबीटा 41% बढ़ा, पैट 39.5% बढ़ा और कैश बैलेंस अभी भी 661 करोड़ रुपए का है। और ये जो कंपनी आज की डेट में मार्केट कैप पे 5600 करोड़ पे पहुंच गई है, तो आज भी इसके पास देखिएगा एक्विजिशन के बाद खर्चा करने के बाद भी 661 करोड़ रुपए, तो कंफर्टेबली कैश है और डेट फ्री कंपनी है। इसके बाद अगर हम देखें तो रेवेन्यू 17% बढ़े क्वार्टर को year on year, gross profit के अंदर 21% की बढ़ोतरी हुई, ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है 41% से ऊपर 42% ही है और पैट तकरीबन 40% बढ़ा और पीबीटी तकरीबन 38% बढ़ा। अब इसके पीछे रीज़न क्या है, रीज़न देखेंगे आप तो बता रहे कि मार्केट शेयर हमने गेन किया है, दूसरी बात क्या है कि increase our share in with the existing customers में भी हमने अपना शेयर बढ़ाया है। उसके अलावा रिडक्शन हमने जो है रॉ मटेरियल के अंदर हुई है, कुछ रॉ मटेरियल में, जिसकी वजह से हमारा जो आर एक्स ड्रग्स है, यानी कि जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स हैं, उनकी प्राइसिंग कम हुई तो भी हमने उसको कंपनसेट कर लिया। ईबीटा मार्जिन्स जो है इसलिए भी हमारे बढ़े क्योंकि हमने कॉस्ट रिडक्शन की है और पिछले साल फ्रेट वगैरह के किराया या जो था, जो ट्रांसपोर्टेशन में होता है वो काफ़ी ज़्यादा था, वो भी इस बार हमारे को फ़र्क पड़ा है, सस्ता हुआ है। इसके अलावा पैट ग्रोथ जो है, overall PAT growth is due to improved performance, however there is an increase tax rate. PAT बढ़ा है लेकिन उसके बावजूद जबकि इंक्रीज हुआ टैक्स रेट यूके में 19% जो पिछले साल था वो बढ़कर 25% हो गया, उसके बावजूद भी बेनिफिट हुआ है। ओवरऑल पैट जो है वो इम्प्रूव हुआ है 19% के आसपास और ईबीटा 11% है। अगर हम क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे पिछले क्वार्टर से भी कंपेयर करें तो परफॉर्मेंस आपको पता चलेगी कि एक क्वार्टर में भी सेल 6% की बढ़ाई है। तो कुल मिलाकर सभी पैमानों पे रिजल्ट बेहतरीन लग रहे हैं। वैल्यूएशंस अभी भी पंद्रह परसेंट, पंद्रह के आसपास की पी रेशो पर है। हालांकि जब हम इस शेयर्स में निवेशित थे शुरू में तो हम इस शेयर्स में तकरीबन 8-9 के आसपास की पी रेशो पे थे, तो एक री रेटिंग तो इसमें ऊपर की हो चुकी है, बट मुझे लगता है गुंजाइश अभी और भी है और अगले एक या दो क्वार्टर के रिजल्ट अगर इसी तरीके से दो रुपये के आसपास की या उसके ऊपर की पी रेशो, सॉरी दो रुपये से ऊपर की ईपीएस को अगर ये टाप जाते हैं, यानी कि उसके ऊपर छलांग लगा देते हैं, तो फिर चांसेस ये हैं कि इस शेयर्स में फर्दर री रेटिंग और हो जाए। और जिस तरीके की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बेहतरीन है। और फार्मा सेक्टर्स के अंदर जितने रिजल्ट्स आपने देखे उनमें से एक रिजल्ट ये काफ़ी बेहतरीन आपको लगेगा देखने के लिए। इसके अलावा अगर हम बात करें कि मार्जिन्स, अभी भी जो ऑपरेटिंग मार्जिन्स हैं अगर हम उसको देखें तो वो काफ़ी बेहतरीन है बने हुए। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन्स 50% के आसपास है, नेट प्रॉफिट मार्जिन्स भी 10% से ऊपर है, कैश बैलेंस शीट में जबरदस्त है, 119 करोड़ रुपए कैपेक्स में लगा दिए जो टेवा फार्मा का था, उसके बावजूद भी 661 करोड़ रुपए का कैश इन हैंड है। और मार्जिन्स अगर हम देखेंगे तो ग्रोस मार्जिन्स पिछले सात क्वार्टर्स में बेस्ट है, इस बार सबसे बेस्ट क्वार्टर है क्योंकि रॉ मटेरियल की कीमत कम थी, आपको बाकी डायरेक्ट एक्सपेंसेस में आपने सेविंग की। पैट के अगर मार्जिन्स देखेंगे तो पैट के मार्जिन्स तो ट्वेंटी थ्री के जो क्वार्टर फोर था उसमें सबसे बेस्ट थे, लेकिन यहाँ पर भी फिफ्टीन परसेंट है, तो एक स्टेबल प्रॉफिट जो है यहाँ पर भी कंपनी ने दिखाए। और जो क्यू थ्री है वो शायद इतना अच्छा ना रहे, लेकिन क्यू फोर जब आएगा फिर एक धमाकेदार, क्योंकि क्यू फोर इनका बहुत बेहतरीन सीजन होता है, तो उसके बाद हो सकता है कि जब क्यू फोर के रिजल्ट आए तो आपको बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट वहाँ देखने के लिए मिले। देखिएगा यूएस के अंदर 14 परसेंट सेल्स बढ़ी, यूके में बढ़ी 22 परसेंट और ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में भी 10 परसेंट, मतलब एक अच्छी ग्रोथ है। लेकिन यूके बिजनेस इनका बेस्ट है, यूके और यूरोप, उसके बाद यूएस में भी 14 परसेंट की ग्रोथ इन्होंने दिखाई है।
इसके बाद अगर हम बात करें कि यहाँ पर देखिएगा जो ईपीएस की ग्रोथ हुई है वो 20 परसेंट हुई है, यहाँ पे 21 परसेंट मेंशन की हुई है, जो मैंने भी पीछे बताया था। अगर डेढ़ रुपये से अगर ग्रोथ निकालेंगे तो डेढ़ रुपये का 20 परसेंट होता है तीस पैसे, तो वो अल्टीमेटली 20 परसेंट है जो यहाँ पर इक्कीस पॉइंट टू फाइव लिखी है, तो ये थोड़ा सा गलत कैलकुलेशन हो गई है। तो ये जो है 20 परसेंट की ग्रोथ इन्होंने ईपीएस में दिखाई है। और अगर हम इसको, क्योंकि वहाँ पे 1.53 लिखी हुई थी तो 1.2, तो ये तकरीबन 18-19 परसेंट के आसपास है। लेकिन यहाँ पर इस मार्जिन पर हम नहीं जाते हैं, बट कुल मिलाकर एक बेहतरीन परफॉर्मेंस है। EBITDA margin, gross profit margin, debt free company, cash in balance sheet और शेयर प्राइस ने जो रिटर्न्स दिए शेयर होल्डर्स को वो काबिल तारीफ है। और हमें लगता है कि भाई जो लॉन्ग टर्म निवेशक हैं, अगर इसी तरीके की परफॉर्मेंस कंपनी ने दो तीन क्वार्टर में जारी रखी तो एक अच्छी खासी जो है वेल्थ क्रिएशन अभी ये और करेगा, और अभी काफ़ी बेहतरीन वेल्थ क्रिएशन ये ऑलरेडी कर चुका है। तो आज की इस वीडियो के अंदर बस मैं अपनी बात यहीं पे समाप्त करना चाहूँगा। और ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं जिनकी हम चर्चा आपके साथ हर बार इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में करते हैं। नेट प्रॉफिट में 57 परसेंट की सी ए जी आर रही है 17 से 23। ये वो पीरियड भी रहा है जहां पर हमने इस शेयर में एंट्री की थी, तो एग्रेसिवली टर्न अराउंड हो रहा था ये बिजनेस, और टर्न अराउंड हुआ भी, और टर्न अराउंड शेयर प्राइस में भी हुआ। और अभी हमें लगता है कि फर्दर स्कोप भी है इसके अंदर, क्योंकि जिस तरीके से इम्प्रूवमेंट है। बट हाँ, अभी 15 के आसपास की पी रेशियो पर आ गया है शेयर, तो हो सकता है कि पी री रेटिंग में अभी थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन कुल मिलाकर एक बेहतरीन परफॉर्मेंस और एक स्टेबल तरीके के शेयर्स में की कैटेगरी में ये आ जाएगा। क्योंकि देखिएगा इस शेयर्स में हिस्ट्री क्या रही है, अगर आप इसको पिछले 10-15 साल में देखेंगे तो ये दो क्वार्टर अच्छा करता फिर ख़राब कर देता है, फिर कोई नई मुसीबत आ जाती है इसको, फिर ये थोड़ा सा अच्छा करता है, फिर कोई दूसरी मुसीबत आ जाती है। तो इसका जो बिजनेस है वो डाइस ही रहा है। और पहली बार ऐसा देखने के लिए मिला है कि पिछले 15 से मतलब 20 महीने आप लगा लीजिए, ये जो पीरियड्स रहा है यहाँ पर एक या दो क्वार्टर को छोड़ दें तो ये बेसिकली बहुत ही स्टेबल रिटर्न्स देने जो है इसने अपने अर्निंग्स के बेसिस पर शेयर होल्डर्स के शेयर प्राइस में भी दी है। तो आज की वीडियो में बस केवल इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.